लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुटी भाजपा लोकसभा चुनाव के पहले chattisgarh के किसानों के लिए बड़ा ऐलान किया है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने जशपुर जिले में फरसाबहार विकास खंड के अंतर्गत ग्राम तामामुंडा में स्थित गिरी गोवर्धन धाम में निर्मित सार्वजनिक सांस्कृतिक मंडप सहित अखिल भारतीय महाकुल यादव समाज के कार्यालय का फीता काटकर शुभारंभ किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने बड़ी घोषणा करते हुए कहा कि 12 मार्च को किसानों को धान की अंतर राशि लगभग तेरह हजार करोड़ रुपए प्रदान की जाएगी। पत्थलगांव में लिंक कोर्ट प्रारंभ करने की भी घोषणा की है। मुख्यमंत्री ने गिरी गोवर्धन पर्वत के सुगम सीसी मार्ग निर्माण हेतु बत्तीस लाख रुपए, फरसा बहार में सांस्कृतिक मंडप हेतु दस लाख रुपए, शिव मंदिर से कासाटोली हेतु बारह लाख रुपए की घोषणा की है।
आज आप सब लोगों ने हमारा आत्मीय स्वागत किया है, इसके लिए हम आप सभी लोगों का और विशेषकर यादव समाज का बहुत बहुत आभारी हैं। हम भी आप सब लोगों का हृदय से अभिनंदन और स्वागत करते हैं। एक लंबा राजनीतिक जीवन हमारा रहा है और अनेकों जगह हम लोगों को तोले हैं, कहीं सिक्कों से तोले हैं, कहीं लड्डू से तोले हैं, कहीं पर फल से तोले हैं, कहीं धान से तोले हैं। लेकिन हमको लग रहा है कि आज पहली बार यादव समाज घी से तोले हैं और इसके लिए मैं यादव समाज का बहुत बहुत आभारी हूं। ये पहली बार घी से तौल हुआ है। और ये जो बहुत सुंदर जगह है, पहाड़ी के ऊपर में ये सांस्कृतिक मंडप बना है और ये सांसद निधि से निर्मित हुआ है। श्रीमती गोमती साय जी पहले रायगढ़ लोकसभा क्षेत्र से सांसद थी, तो 20 लाख रुपया इस मंडप के लिए दी थी और बहुत सुंदर ये मंडप बना है। तो इस अवसर में मैं पूर्व सांसद और वर्तमान पत्थलगांव की विधायक श्रीमती गोमती साय को बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद देता हूं। और मैं यादव समाज का आभारी रहूंगा जो पूरे क्षेत्र में सत्य सनातन धर्म को जीवंत रखने के लिए तरह तरह का आयोजन, कहीं अष्टपहरी का, कहीं चौबीस पहरी का, कहीं बहत्तर पहरी का, इस तरह से आयोजन अखंड कीर्तन वगैरह करते रहते हैं। तो इस तरह से सनातन धर्म को जागृत करने के लिए जो उनका प्रयास है, उसके लिए मैं उनको और सभी को जो लोग उनके साथ सहभागी होते हैं उनको बहुत बहुत बधाई और धन्यवाद देता हूं। कई कार्यक्रम है, इसलिए ज्यादा बोलने का समय नहीं है, लेकिन मैं ये कहना चाहूंगा कि आज आप लोगों के आशीर्वाद से आपके क्षेत्र का विधायक आज छत्तीसगढ़ का मुख्यमंत्री है और छत्तीसगढ़ में अभी ये सरकार चलते हुए मुश्किल से ढाई महीना हो रहा है और ढाई महीने में ही हमारी सरकार मोदी की गारंटी को पूरा करने की दिशा में अपना कदम बढ़ा चुकी है। 18 लाख प्रधानमंत्री आवास की स्वीकृति दे चुके हैं और बहुत जल्दी लोगों का प्रधानमंत्री आवास बनना शुरू हो जाएगा। हम लोग राज्यांश की व्यवस्था कर लिए हैं। दो साल का बकाया बोनस 12 लाख से ज्यादा किसानों का सैंतीस सौ सोलह करोड़ रुपया दे चुके हैं। पीएससी घोटाला को जांच के लिए सीबीआई को सौंप सौंप चुके हैं। 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान इस साल खरीदे हैं और एक सौ सैतालीस लाख मीट्रिक टन धान इस साल छत्तीसगढ़ में खरीदी हुई है, जो कि अभी तक का रिकॉर्ड है। बम्पर धान खरीदी इस साल छत्तीसगढ़ में हुआ है और इकतीस सौ रुपया देने की बात हुई है। एमएसपी सबको मिल गया होगा, लेकिन जो 917 रुपया प्रति क्विंटल अंतर की राशि है, बहुत जल्दी और संभवतः 12 तारीख को 24 लाख से ज्यादा किसान, 24 लाख से ज्यादा किसान जो छत्तीसगढ़ के अंदर में धान बेचे हैं, एक लाख मीट्रिक टन धान उनके खाते में अभी करीब करीब निश्चित है। 12 तारीख को हमारे देश के कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा जी छत्तीसगढ़ आएंगे और पूरे जिला में हर जगह कार्यक्रम रख के उस दिन 24 लाख से ज्यादा किसानों के खाते में जो अंतर की राशि है, ये करीब तेरह हजार करोड़ रुपया है। तेरह हजार करोड़ रुपया उनके खातों में हस्तांतरण कर देंगे। और अभी तेंदुपत्ता का भी सीजन आ रहा है, हम लोग कैबिनेट में पास कर चुके हैं। इस बार पंद्रह दिन तेंदुपत्ता की खरीदी होगी और पांच हजार पांच सौ रुपया प्रति मानक बोरा के हिसाब से तेंदुपत्ता का कीमत दिया जाएगा। और जो पुरानी व्यवस्था थी भारतीय जनता पार्टी के सरकार के समय, चरण पादुका योजना, बच्चों को स्कॉलरशिप की योजना, बीमा की योजना, ये सारा व्यवस्था जो पुरानी व्यवस्था थी वो फिर से चालू होने वाली है। और मोदी की गारंटी में जो भी वादा हमारी पार्टी छत्तीसगढ़ की जनता से की है, वो सब हम लोग पूरा करने वाले हैं। अभी समाज के तरफ से हमारे गणेश यादव जी कई काम का प्रस्ताव दिए हैं और ये जो मंडप बना है वास्तव में बहुत सुंदर जगह है और इसको और भी आगे सजाया जा सकता है। यहाँ पर हमारे वन विभाग के डीएफओ साहब भी आए हुए हैं। मैं उनसे कहना चाहूंगा कि अपने विभाग की तरफ से इसमें और थोड़ा वृक्षारोपण वगैरह हो जाए, इसका काम आप देख लेंगे। और।